आज हम लोग क्वेश्चन करेंगे economics paper फोर का। थ्री का एग्ज़ाम आप लोग दे चुके हैं, तो चलिए फोर का क्वेश्चन देखेंगे कि क्या है आज का क्वेश्चन। कर नीति का उत्पादन तथा वितरण पर क्या प्रभाव पड़ता है, या कर की परिभाषा दीजिए, कर के उत्पादन और वितरण पर पड़ने वाले प्रभावों की विवेचना कीजिए। देखिए क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाएगा या पूछा जाता है जो समाज से जुड़ा हुआ होता है, ठीक है ना। तो इसी अकॉर्डिंग हम आपको क्वेश्चन देते हैं ताकि इस क्वेश्चन की आने की संभावना अधिक होंगे। तो चलिए इसका आंसर हम लोग देखते हैं कि क्या है कि किसी देश की कर प्रणाली का देश के उत्पादन, उपभोग, विनिमय तथा वितरण आदि पर प्रभाव पड़ता है। डाल्टन महोदय के अनुसार वही कर प्रणाली सर्वोत्तम होती है जिसकी आर्थिक दृष्टिकोण से सर्वोत्तम अर्थात कम से कम बुरे प्रभाव होते हैं। उन्हीं के शब्दों में करों के प्रभाव अच्छे और बुरे दोनों प्रकार के हो सकते हैं। डाल्टन महोदय ने कर के प्रभावों का वर्णन तीन भागों में बांट कर किया है। पहला है करों का उत्पादन पर प्रभाव, बी करों का वितरण पर प्रभाव, अगला करों के अन्य प्रभाव। तो ए के बारे में हम लोग बात करेंगे कि करों का उत्पादन पर प्रभाव क्या है। डाल्टन के मतानुसार करों से उत्पादन पर तीन रूप से प्रभाव पड़ता है: काम करने और बचत करने की योग्यता पर प्रभाव, काम करने और बचत करने की इच्छा पर प्रभाव और विभिन्न व्यवसायों और स्थानों के बीच साधनों के वितरण पर प्रभाव। काम करने और बचत करने की योग्यता पर प्रभाव कैसे पड़ता है, तो देखेंगे जब व्यक्ति सरकार को कर देता है तो उनके हाथ से क्रय शक्ति का एक भाग निकल जाता है, जिससे वे पहले की अपेक्षा कुछ कम वस्तुएँ खरीद पाते हैं। इसका उनके जीवन स्तर पर बुरा प्रभाव पड़ता है, अर्थात जीवन स्तर पहले की अपेक्षा कुछ नीचा हो जाता है। जीवन स्तर नीचा हो जाने के फलस्वरूप करदाताओं की काम की काम करने की क्षमता कुछ कम हो जाती है, अर्थात वे पहले की अपेक्षा कम काम कर पाते हैं। इसके अलावा जब काम की क्षमता में कमी आ जाती है तो वे पहले की अपेक्षा काम कम कर पाते हैं, जिससे उनकी आय में भी कमी हो जाती है और इनकी बचत करने की क्षमता भी कम हो जाती है। अगला जो है वह है काम करने की और बचत करने की इच्छा पर प्रभाव। करों का व्यक्ति के स्वभाव पर भी प्रभाव पड़ता है, जिससे व्यक्ति की काम करने और बचत करने की इच्छा प्रभावित होती है। काम करने तथा बचत करने की इच्छा आय की मांग की लोच से अधिक प्रभावित होती है। इस पर हम दो दृष्टिया से विचार कर सकते हैं।
आय की बिलोचदार मांग, यदि व्यक्ति की आय के प्रति मांग बिलोच होती है तो कर देने पर उसकी आय में जितनी कमी आती है उसकी पूर्ति वह अधिक परिश्रम से काम करके अतिरिक्त आय प्राप्त कर सकता है। इस प्रकार आय की मांग बिलोच होने पर करों से व्यक्ति की काम करने और बचत करने की इच्छा बढ़ जाती है। आय की मांग लोचदार होने पर अगर किसी व्यक्ति की आय की मांग लोचदार होती है तो उसे <clears throat> कर प्रदान करने के बाद कर के द्वारा हुई क्षति को पूरा करने के लिए अधिक काम करने की प्रेरणा नहीं मिलती है, क्योंकि आय की मांग लोचदार होने के कारण वह परिश्रमिक परिश्रम करके आय बढ़ाने के बजाय घटी घटी आय पर ही संतोष कर लेते हैं। प्रत्येक समाज में दोनों ही प्रकार के व्यक्ति मिलते हैं जिनकी आय के प्रति मांग लोचदार या बिलोचदार होती है। जो लोग अपनी सामाजिक स्थिति को यथावत बनाए रखने या उसमें सुधार करने की इच्छा से युक्त हुआ करते हैं, वे कठिन परिश्रम करके भी अपनी आय को बढ़ाने का प्रयत्न करते हैं। इसके विपरीत कुछ लोग आलसी और संतोषी प्रकृति के होते हैं, जो निराशावादी या भाग्यवादी होने के कारण अधिक काम करने या बचत करने की चिंता नहीं किया करते हैं। उत्पादन के विभिन्न साधनों का अन्य स्थानों में हस्तांतरण। कुछ लोग उत्पत्ति के साधनों को उन स्थानों या व्यवसायों से हटाकर जिनमें सरकार ने कर लगाया है वहाँ ले जाते हैं। यहाँ सरकार कर वसूली नहीं करती है। इस प्रकार की नीति अपनाने पर वह राशि जो कि कर के रूप में सरकार को देनी पड़ती है, व्यक्तियों के पास ही बची रह जाती है। सरकार भी जब किसी स्थान पर किसी वस्तु विशेष के उत्पादन को प्रोत्साहित करने करना चाहते हैं तो वह उस वस्तु के उत्पादन से संबंधित करों पर छूट दे दे देती है। इसके विपरीत यदि किसी व्यवसायी को प्रोत्साहित नहीं करना चाहती है तो उस पर भारी मात्रा में कर लगा देती है। इस प्रकार करों से उत्पादन के साधनों का विभिन्न स्थानों में हस्तांतरण काफ़ी सीमा तक प्रभावित होता है। अगला जो बी है पॉइंट वह है करों का विवरण पर प्रभाव, वितरण पर प्रभाव। सामाजिक असमानताओं की समस्या आज की दुनिया में मुख्य समस्या है। प्रत्येक देश की सरकार अधिकतम सामाजिक कल्याण को संभव बनाने तथा लोकहितकारी राज्य की स्थापना करने की चेष्टा करती है। यह तब तक संभव नहीं हो सकता जब तक कि सामाजिक विषमता को दूर न किया जाए। प्रगतिशील करों के द्वारा सरकार इस विषय में विशेष सफलता प्राप्त कर सकती है। यदि सरकार आय कर, मृत्यु कर, उप, उपहार कर, संपदा पर आदि को प्रगतिशील दर पर लगाकर उन उनसे प्राप्त आय को सार्वजनिक कल्याण पर खर्च करने की नीति अपनाए तो सामाजिक विषमता अर्थात वितरण की असमानता को काफ़ी सीमा तक कम कर सकती है। अगला जो सी पॉइंट है वो है अन्य प्रभाव।
उत्पत्ति और वितरण के अतिरिक्त करारोपण की नीति उपभोग, रोजगार तथा आर्थिक स्थिरता को भी प्रभावित करती है। करारोपण के अन्य आर्थिक प्रभाव निम्नानुसार है। करारोपण का उप, उपभोग पर प्रभाव। जब सरकार किसी व्यक्ति पर कोई कर लगाती है तो उसका भुगतान करने पर करदाता की क्रय शक्ति कम हो जाती है और वह पूर्वा पूर्वापेक्षाकृत कम वस्तुओं और सेवाओं का उपभोग कर पाता है। जब कर का भार निर्धन वर्ग पर पड़ता है तो उसका स्वास्थ्य और कार्य क्षमता गिरते हैं। इसके विपरीत यदि कर भार धनी वर्ग पर पड़ता है तो वे कर का भुगतान अपनी बचत में से कर देते हैं तथा करारोपण का उनके उपभोग पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। यदि सरकार शराब आदि मादक और हानिकारक पदार्थों पर कर लगा देते हैं जिनसे इन वस्तुओं का मूल्य ऊँचा होकर उपभोग कम हो जाता है तो इसका प्रभाव जनसाधारण के स्वास्थ्य और कार्यक्षमता पर अच्छा पड़ता है। यह स्मरण रहे कि लोचदार मांग की वस्तुओं पर कर लगाने से उपभोग की मात्रा तो घट जाती है, किंतु संतुष्टि की मात्रा कम नहीं होती। इसके विपरीत जब विलोचदार मांग की वस्तु पर कर लगा दी जाती है तो इससे उपभोग की मात्रा कम नहीं होती, परंतु संतुष्टि की मात्रा अवश्य कम हो जाती है। करारोपण का रोजगार पर प्रभाव। लॉर्ड कीन्स के मतानुसार किसी देश की संपूर्ण आर्थिक क्रिया उपभोग के स्तर से निर्धारित होता है। जब देश में उपभोग का स्तर ऊँचा होता है तो इसका प्रभाव उत्पादन और रोजगार पर अच्छा पड़ता है, परंतु जब करारोपण के द्वारा जनता की क्रय शक्ति कम हो जाने के कारण उपभोग का स्तर गिर जाता है तो इसका प्रभाव उत्पादन और रोजगार पर विपरीत पड़ता है। डाल्टन के अनुसार के शब्दों में निस्संदेह करारोपण में बड़े और एकाएक परिवर्तन की संभावना श्रय के बड़े और एकाएक विस्थापन के द्वारा बेकारी में वृद्धि करती है। लेकिन करारोपण का एक दूसरा पहलू भी है। करारोपण से सरकार को जो आय प्राप्त होती है, सरकार उसका विनिमय पूंजीगत वस्तुओं के उत्पादन में अथवा उद्योग को आर्थिक सहायता प्रदान करने में कर सकती है और इस प्रकार रोजगार की मात्रा बढ़ती है। मंदी काल में बेगारी की दशा का निवारण करने हेतु लॉर्ड कीन्स ने सरकारी विनियोजन का ही सुझाव दिया है। डाल्टन ने भी लिखा है, कभी कभी यह कहा जाता है कि करारोपण और विशेषकर धनी वर्ग के करारोपण बेगारी को बढ़ाता है, लेकिन जो व्यक्ति इस विचार को स्वीकार करते हैं इस आस्था के प्रतीक होते हैं कि करारोपण द्वारा एकत्रित द्रव्य स्टॉक में रख लिया जाता है या समुद्र में फेंक दिया जाता है। करारोपण का आर्थिक स्थिरता पर प्रभाव। ए पी लर्नर के मतानुसार करारोपण का मुख्य अध्यय सॉरी मुख्य ध्येय आर्थिक क्रिया उत्पादन, वितरण और उपभोग संबंधित क्रियाओं के आकार का नियम कर नियम करना है।
नियमन करना है। करारोपण नागरिकों को उपभोग एवं विनिमय शक्ति को प्रभावित करता है। मुद्रास्फीति के समय करारोपण का प्रभाव नागरिक को क्रय शक्ति को कम करना होता है। इसके विपरीत मुद्रा संकुचन के समय करारोपण से उत्पादन और रोजगार की मात्रा और भी अधिक घट जाती है तथा नागरिक की क्रय शक्ति कम हो जाने से वस्तुओं की सेवाओं की मांग और भी कम हो जाती है। निष्कर्ष यह निकलता है कि उपरोक्त विवरण से स्पष्ट है कि कराधान द्वारा धन व्यक्तियों के अपव्ययी उपभोग के नियंत्रण करने, पूंजी निर्माण के लिए आवश्यक कोष प्राप्त कर सकते हैं और भेदमूलक कराघात द्वारा सभी वर्गों को बचत करने तथा निवेश करने के लिए प्रोत्साहित कर सकते हैं। अतः कर प्रणाली जिसका जितना ही कम बुरा प्रभाव काम एवं बचत करने की योग्यता कम एवं बचत करने की इच्छा, आय के वितरण की असमानताएं तथा रोजगार पर पड़ेगा, उतना ही वह अधिक अच्छी होगी। मुद्रास्फीति काल में पुराने करों में वृद्धि करके लोगों की क्रय शक्ति को कम कर देना चाहिए। इसके विपरीत मंदी काल में पुराने करों की दरों को घटाकर जनता की क्रय शक्ति को बढ़ाना चाहिए, तभी आर्थिक स्थिरता लाई जा सकती है। तो इस तरह से आप लोगों ने जाना कि कर अगर लगाते हैं तो क्या प्रभाव होता है, कर कैसे लगता है, क्या से लगता है। इस पर अगर आप लोगों को अगर पॉइंट याद है तो आप बहुत अच्छे से लिख पाएंगे। एक दो बार इसको रिवाइज करेंगे, ये क्वेश्चन को आप कहीं से भी अच्छे से इसको ध्यान से रखेंगे, क्योंकि ये जो ऑनर्स का पेपर है इसलिए आपको ध्यान रखना है। Thank you, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।